नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology की और एक हेल्थ रिलेटेड वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एस्पिरिन मेडिकेशन के बारे में। तो एस्पिरिन मेडिकेशन जो है अलग अलग dosage में अवेलेबल है। Aspirin 75 एग्जाम्पल के तौर पे एक पर्टिकुलर ड्रग ecosprin 75 अवेलेबल है इंडिया में, बहुत वाइडली स्प्रेड ड्रग है ecosprin 75। तो ecosprin 75 हो गया, उसका एक्चुअल सॉल्ट कॉम्पोजिशन होता है aspirin 75 मिलीग्राम एस्पिरिन रहता है, वो 75 हो सकता है, किसी किसी मेडिकेशन में 150 भी मिलीग्राम भी अवेलेबल है। अब ये एस्पिरिन क्या है, इसको हम सिनोनिमसली और नाम से भी जानते हैं, जिसको कहा जाता है एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड और एसिटाइल सैलिसाइलेट, एक ही मेडिसिन का अलग अलग नाम। देखो ये aspirin 75 और ecosprin 75 जो मेडिकेशन है ये क्यों दिया जाता है, कब दिया जाता है? सिंपल सी बात है, aspirin 75 एक एंटीप्लेटलेट ड्रग है, एंटीप्लेटलेट ड्रग। तो एंटीप्लेटलेट ड्रग क्या है, चलिए समझते हैं। देखिए हमारे ब्लड में <clears throat> जब हम देखते हैं ब्लड को एक ही चीज़ नज़र आता है, लाल रंग, राइट। और लाल रंग बना हुआ होता है रेड ब्लड सेल्स के कारण, वहाँ पर आरबीसीज रेड ब्लड सेल होते हैं, उसके अंदर हीमोग्लोबिन है, इसके कारण ब्लड का कलर लाल होता है। मगर ब्लड में भी बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो लाल रंग का नहीं है apart from red blood cell, जैसे कि उनमें से एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है प्लेटलेट, एक ऐसा सेल है प्लेटलेट। ये प्लेटलेट्स जो मौजूद होता है वो कलरलेस पार्ट ऑफ ब्लड में मौजूद है। वो प्लेटलेट्स का क्या काम होता है, प्लेटलेट्स जब नॉर्मली ब्लड में तो वो मौजूद होता है, मगर जब ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स मतलब ब्लड हमारे शरीर के अंदर जिस पाइप जैसा स्ट्रक्चर्स के जरिए दौड़ता है तो उसको हम ब्लड वेसल्स बोलते हैं। ब्लड वेसल्स अलग अलग टाइप का होता है, अर्टरी होता है, वेन होता है, तो ऐसे अलग अलग टाइप के स्ट्रक्चर्स हैं। जैसे कि घर में नलके से पानी आता है थ्रू पाइपलाइन, वैसे ही ब्लड जाता है बॉडी में थ्रू पाइपलाइन, हार्ट से लेकर पूरे के पूरे शरीर में। अब बात यह होता है कि वो जब पाइपलाइन जो बॉडी में है, जो ब्लड वेसल्स कहा जाता है, जिसके अंदर से जिसके जरिए ब्लड फ्लो होता है, वहाँ पे अगर कोई डैमेज आता है, ब्लड फ्लो कट, मतलब वो ब्लड वेसल कट गया, तो वहाँ से ब्लड बाहर, खून बाहर आने लगेगा। तो खून जब बाहर आने लगेगा, वहाँ पर एक डैमेज हो गया, तो डैमेज को रोकने के लिए बॉडी का एक सिस्टम है, ब्लड का खुद का एक सिस्टम है, ब्लड क्लॉटिंग सिस्टम, खून की एक साथ ऐसे ग्लू जैसा स्टिक हो जाना। ओके, मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है तो मैं सारे टर्म्स हिंदी में शायद नहीं बोल सकता, very sorry for that, but I am try to explain it कि जब वो ब्लड वेसल की दीवार में कोई भी कट आता है, इंजरी होता है, तो तब ये ब्लड फ्लो होने लगता है, है ना। जब ऐसे मानो कि कट लग गया तो यहाँ से ब्लड फ्लो होने लगा, खून बाहर आने लग रहा है। तो जब खून बाहर आने लग रहा है, धीरे धीरे वो ब्लड का सेल्स है, बहुत सारे अलग अलग सेल्स, तो वहाँ पर वो जो वो जो पर्टिकुलर प्लेटलेट्स, वो प्लेटलेट्स क्या करता है, वहाँ से एक्टिव हो जाता है। जब हम उसको एक्टिवेटेड प्लेटलेट कहते हैं। और नॉर्मली प्लेटलेट एक्टिवेटेड नहीं रहता है ब्लड में, जब नॉर्मल सब कुछ चल रहा होता है तब ये एक्टिवेट नहीं रहता है। जब भी वहाँ पे कोई कट, कोई वुंड आता है, तब प्लेटलेट एक्टिवेट होता है। और उसके साथ साथ एक प्रोटीन रिलीज होता है फाइब्रिन। तो जब भी फाइब्रिन एक जाली जैसा, नेट जैसा, वो जहाँ पे कट लगा है वहाँ पर नेट जैसा स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर पिक्चर में, तो देखो यहाँ पर ऐसे जाली जैसा स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा। तो जब भी ऐसे जाली जैसा स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा और इस जाली के बीच ना प्लेटलेट्स ऐसे बाइंड हो जाएगा और उसके साथ साथ सिर्फ प्लेटलेट्स ही नहीं, रेड ब्लड सेल भी वहाँ पे बाइंड हो जाएगा, ठीक है। और जहाँ पे ऐसा कोई भी कट लगा हुआ है वहाँ पर ऐसे नेट जैसा बन गया, वहाँ पर फाइब्रिन से नेट बना है और रेड ब्लड सेल और ब्लड की खून की अलग अलग सेल्स जो है जाके वहाँ पर ऐसे अटक गया, वो बाहर नहीं आ पा रहा है। तो क्या हो जाएगा, ब्लड फ्लो जो है, खून जो बाहर आ रहा था वो बंद हो जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है जिसको ब्लड क्लॉटिंग बोलते हैं। और ये प्रोसेस इतना आसान नहीं है जितना आसानी से मैं यहाँ पे बोला आपको। ये प्रोसेस वेरी कॉम्प्लिकेटेड, इसमें अलग अलग प्रोटीन्स इन्वॉल्व होते हैं, बारह तेरह अलग अलग फैक्टर्स इन्वॉल्व होता है। उसके प्रोसेस अगर डिटेल में आपको जानना है तो उसका भी detail video as a students perspective channel पे आप देख सकते हो। बट यहाँ पर बात ये होता है कि ये anti platelet medication, anti platelet medication होता है एस्पिरिन। एस्पिरिन क्या करता है, एसिटाइल सैलिसाइलेट क्या करता है, ये जो प्लेटलेट का जो क्लॉटिंग का जो काम होता है इसको प्रिवेंट करता है, रोक रखता है, मतलब ब्लड क्लॉट होने से रोकता है ये ड्रग। तो देखो बॉडी में तो ब्लड क्लॉट होना अच्छी बात है ना, आप ये पूछ सकते हो कि कहाँ पे कट लग गया, वुंड हो गया, तो वहाँ पे ब्लड खून को रोकना चाहिए, खून तो रोकता है, नॉर्मली बॉडी रोकता है विथ प्लेटलेट्स, तो वो तो अच्छी बात हुआ। तो फिर हम ड्रग देके उसको क्यों प्रिवेंट करते हैं, फिर ड्रग देके हम क्यों एंटी क्लॉट, क्लॉटिंग करता है? दिस इज रियली इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये ब्लड क्लॉटिंग नॉर्मली अच्छे बात होता, अच्छा होता है कब, जब बाहर से कहीं पे कट लगता है, वुंड होता है, या फिर अंदर कहीं पे वुंड होता है, तो क्लॉटिंग होना अच्छी बात है। मगर ये ब्लड क्लॉट अगर विदाउट एनी वुंड, ऐसा भी हो सकता है कि ये जो ब्लड वेसल्स हैं हमारे, जो हार्ट से लेते हुए ब्लड वेसल्स ब्रेन तक गया, उस बीच कोई भी वुंड नहीं है, कोई भी ऐसे कट नहीं लगा, कुछ नहीं लगा, फिर भी कभी कभार क्या होता है, ब्लड वेसल के अंदर ब्लड क्लॉट बन जाता है, प्लेटलेट ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, कुछ ना कुछ कारण, अलग अलग कारण है, उसके कारण वहाँ पे क्लॉट बनता है। वहाँ पे अगर क्लॉट बन जाएगा तो ब्लड फ्लो हार्ट से लेते हुए ब्रेन तक नहीं पहुँचेगा, तो ब्रेन ब्लड रिसीव नहीं करेगा। ब्रेन में अगर खून नहीं जाएगा तो क्या करेगा, ब्रेन कोलैप्स हो जाएगा, वो काम नहीं करेगा, तो उसको हम स्ट्रोक कहते हैं। तो ऐसे ही स्ट्रोक होता है। सिमिलरली वो हार्ट से लेते हुए ब्लड फ्लो फिर से हार्ट में भी जाता है, उस बीच अगर कहीं पे क्लॉट हो गया तो क्या होता है, हार्ट खुद फंक्शन करना बंद कर देगा, जिसको हम हार्ट अटैक कहते हैं। तो हार्ट अटैक हो गया, इस्केमिक जो स्ट्रोक हो गया, ये अलग अलग जो बीमारी है ये ब्लड क्लॉट बनने के कारण होता है ब्लड वेसल के अंदर। तो ये सारे कंडीशन में हमें एक ऐसा मेडिकेशन चाहिए जो ये क्लॉट को डिसॉल्व करे, जो ब्लड वेसल के अंदर क्लॉट हुआ है उसको ये रिमूव करे, उसको गला के निकाल दे। तो इसी के कारण एस्पिरिन यूज़ किया जाता है, एस्पिरिन 75 या फिर 150, डिपेंडिंग अपॉन जो आपका क्लॉट कितना है, कैसा है, उस हिसाब से आपको दिया जाता है। इसको एंटी क्लॉट फॉर्मिंग मेडिकेशन भी बोलते हैं, ठीक है, एंटी प्लेटलेट मेडिकेशन भी बोलते हैं।
तो ये फंडा है aspirin 75 मेडिकेशन की या फिर इकोस्प्रिन जो ब्रांड नेम से ये बिकता है इंडिया में, ecosprin 75 मेडिकेशंस की काम ये होता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि ecosprin 75 या फिर aspirin 75 की कॉशन क्या है। मतलब ये ड्रग तो अच्छी बात है, ठीक है, क्लॉट तो नॉर्मली होता है ये ड्रग से, एंटी क्लॉट मतलब क्लॉट को होने से रोकता है ये ड्रग, बहुत अच्छी बात है। अभी ये जान लेते हैं कि ये जो ड्रग है, ये ड्रग कब देना चाहिए कब नहीं देना चाहिए। देखो नॉर्मली जिन लोगों में स्ट्रोक होने की चांसेस ज़्यादा होता है और उसका इंडिकेशन क्या होता है, एंजाइना, एंजीना पेक्टोरिस और एंजाइना, जैसे हार्ट पेन होता है, हार्ट पेन होना, चेस्ट में पेन होना, धीरे धीरे पेन रेडिएट होते होते लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड में आना, तो ये सारे एक प्रॉब्लम की इंडिकेशन होता है। तो यहाँ पर जिन लोगों में ये सारे इंडिकेशंस हैं उनको सिम्टम्स को देखते हुए कुछ ब्लड टेस्ट करने के बाद डॉक्टर्स ये ड्रग को प्रिस्क्राइब करेंगे उनको लेने के लिए। अच्छे ठीक मात्रा dosage में लेना चाहिए, पहली बात तो ये होता है। सेकेंड थिंग, सबसे इंपॉर्टेंट जो बात होता है कि कॉशन, कब ये ड्रग लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए। कब नहीं लेना चाहिए मैं आपको बताता हूँ कि कुछ कुछ केसेस में एक ऐसे बीमारी होता है जहाँ पर ब्लड क्लॉटिंग ठीक से नहीं होता है बॉडी में, जैसे कि जिस बीमारी को हम कहते हैं हीमोफीलिया। कुछ लोगों में हीमोफीलिया होता है जहाँ पर ब्लड क्लॉटिंग ठीक से ना होने की बीमारी। उन लोगों में जिनमें पैदा ही चाहिए ऐसे ब्लड क्लॉट ठीक से नहीं होता है, उनमें अगर ये ड्रग दिया गया तो ऑटोमेटिकली ये इट बी वेरी बैड, क्योंकि उनमें अगर बाहर से कोई भी इंजरी हो गया ब्लड लॉस होगा और ब्लड लॉस से उनका डेथ हो जाएगा, तो ये नहीं करना चाहिए। सेकेंड थिंग, अगर किसी इंसान में कहीं भी body internally digestive system, digestive tract में कहीं भी अल्सर हो, वो अल्सर स्टोमक में हो सकता है या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में हो सकता है, तो कहीं भी डाइजेस्टिव सिस्टम के स्टोमक में ले लो या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में ले लो, कहीं भी अगर अल्सर है तो उनमें भी अल्सर मतलब वहाँ पे घाव है, वहाँ से ब्लड खून निकलता है, तो वहाँ पे अगर उन लोगों में भी ये ड्रग दिया गया तो वो नेगेटिव काम करेगा, क्योंकि वहाँ पे ब्लड लॉस ज़्यादा हो जाएगा तो उससे प्रॉब्लम बढ़ जाएगा। और सिर्फ डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में भी नहीं, अगर किसी इंसान को लीवर का कोई बीमारी होता है या फिर किडनी का कोई प्रॉब्लम है, उनमें भी ये ड्रग नहीं दिया जाएगा, विथ कॉशन दिया जाएगा। और एक बात होती है, ड्रग सेफ है फॉर प्रेग्नेंट वुमेन और, और मदर्स के लिए। देखो प्रेग्नेंट वुमेन के लिए पहले कुछ टाइम तक तो अच्छी बात है, उसके बाद जाके ये नहीं दिया जाता है, जनरली अवॉइड किया जाता है। और ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए भी अवॉइड किया जाता है टिल सम एक्सटेंट। अब डिपेंड करता है पीडियाट्रिक्स के ऊपर, डिपेंड करता है for your doctor whether will choose to go with that. अगर डॉक्टर चूज करते हैं कि हाँ ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन द स्टेटस देना चाहिए तो it's fine, but let this decided by the doctor. चलिए अब बात करते हैं कि side effects of this aspirin 75 और ecosprin 75 drug. Ecosprin 75 drug के साइड इफेक्ट के तौर पे एक ही साइड इफेक्ट ज़्यादातर uh, यहाँ पर नजर आता है, वो होता है एंड लाइक एसिडिटी और stomach upset. Acidity stomach upset रहता ही है, generally it's a very common side effect of aspirin 75। इस कारण ये ड्रग जब दिया जाता है उससे पहले बोला जाता है कि विथ ब्लैंक स्टोमक आप एक एंटासिड ले लो, दिन में एक एंटासिड सुबह लेना पड़ता है, uh, फिर ये ड्रग आफ्टर फूड लेना पड़ता है। Never take this drug before food, generally prescribe नहीं किया जाता है क्योंकि एस्पिरिन अगर विदाउट फूड लेंगे तो आपका इंडाइजेशन होगा, stomach upset, vomiting, nauseated tendencies ये सब रहेगा।
तो इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या किया जाता है, इस ड्रग को हर वक्त दिया जाता है नॉर्मली आफ्टर फूड, खाने के बाद लेने को कहा जाता है। और साइड इफेक्ट के तौर पे मैंने आपको बताया कि ये basic side effect nausea, vomiting, उसके साथ साथ एक इंडाइजेशन, एसिडिटी और एक स्टमक अपसेट इसके साथ रह सकता है, जिसको हम हार्ट बर्न भी बोलते हैं, जैसे कि जलन जैसा महसूस होना, क्योंकि एसिड फ्लो होता है ना ऊपर, तो यहाँ से जलन जैसा महसूस होना, ये सारे कॉमन side effects में गिने जाते हैं। तो ये ड्रग तो ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है, एंटी प्लेटलेट ड्रग, सबसे कॉमन प्रकार के एंटी प्लेटलेट ड्रग जो वाइडली यूज़ किया जाता है, मगर इसका side effects भी हैं। तो side effects देखने के बाद ही हम इसको यूज़ करते हैं, मगर फिर भी this is a very important drug, very good drug to go with. और किसी इंसान को अगर रिलेटेड टू uh, कोई भी इंडिकेशन ऑफ स्ट्रोक है, इंडिकेशन ऑफ हार्ट अटैक है, तो उनमें ये ड्रग प्रिस्क्राइब डेफिनेटली करना चाहिए, उनको ठीक से ये ड्रग को लेना चाहिए। So that's all about aspirin 75 या फिर ecosprin 75। अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर और कलीग के साथ, और चैनल पे बने रहें क्योंकि ऐसे video हम चैनल पे अपलोड करते रहते हैं। Thank you, bye.